इस वक्त हम यहां आयोए हैं सेक्टरेट के अंदर जहां काफी लोग बैठे वी हैं और इसी मामले को लेकर बात करेंगे जिसमें मनोज जी बताएंगे हमारे को इनका पिछले दिनों से जो नेगोसेशन है उस यूनियन के साथ चार बार नेगोसेशन हो चुकी है इनकी रेट को लेकर जो निउन्तन मजदूरी है जो पथेर का रेट है वो पानसो उन्तारीस रुपिया सरकारी रेट है और उसी मांग की तरज़ पर बठा मालिकू से उनकी कि यूनियन से और मजदूरों की यूनियन की बीच में नेगोसेशन होई है चार बार चारूं बार मालिकूं का रुप ठीक नहीं था वह इस इसाब किताब पर नहीं आए वह नेकोसेशन तूट गई तूटने के बाद मजबूरन मजदूरों ने अपना काम धंदा चोड़ अगर यहां टीसी कारियालेबर अपने इसाब के लिए आये हैं अब यह चाहते हैं कि हमें न्यूंतन मजदूरी जो सरकारी रेट ता है वो मजदूरी मिले और हमारा इसाब हो जाए और हम घर चले जाए यह पिछले चार दिन से लगातार यहां बैठे हैं परसासन के दरव जो चोटे चोटे बच्चे भी हैं और बीच में एक दो महिलाय मारे बीच में गरवति मिलाय शाइन जिनको साथ आठ मिन helmets की बच्चा पेट में हैं एक महिला की तकलिप होई है जो दिलेवरी उसके विए होने वाली है साथ-8 मिनन कर्व बच्चा उसके बेट में है वो साइध बठापर वापसी गई वह तकनीच जादा है और ये एक महिला हमारे बीच में बैठी है लेकिन ऐसी परिस्तितिएँ में यहां डिसी कारियाले पर बैठे हैं और सारे परसासनी कदिकारी यहीं से गुजरते हैं और यहीं से आते हैं ले कुछ लेबर को आपनी वापसी ले गए हैं लेकिन यहां अब पांच बठ्ठा की लेबर यह बैठी है और कल से साइद दूसरे बठ्ठों की भी लेबर आएगी लेकिन अभी तक कोई परसासन की तरफ से बठ्ठा मालिकों पर दबाब बनाया जाए या इन मजदूरों को रहा दिलाने का काम किया जाए ऐसा कोई कदम नहीं उठ्ठा दिखाई दे रहा है वारता लाप चल रही है कल का अस्वासन मिला है कि मालिक वह आया था पांचु बठ्ठा मालिकों लेकर आएंगे अभी अस्वासन पर दिल्कट रहे हैं कल क्या होगा वह आने वारी समय बताएग कुछ अपने से दर्वेल जितना इनकी परिष्टिती थी उतना थोड़ा बहुत अपनी जेव से खर्चकी भी खा रहे हैं ऐसे दिन काट रहे हैं कोई बरपेट खाना अभी इनको नहीं मिल पा रहा है बड़ी एक सर्मिंदगी की बात है तो रात को यहीं रहते हैं मतलब ब तुफान में लगातार अलग-अलग परिष्टिती से गुजरना पड़ रहा है छे तारीकों रात को वो दो-चार साथी आगे तो बत्मी जी भी करी इनके साथ और उनको फिर वहां से बगाए ऐसी परिष्टितियों से मालिकों से बात चिक करके आए थे क्या करके आए थे म अनको प्रकार की परिष्टितिया आ रही है तो इन छोटे-छोटे बच्चों की मालो या जैसे भी माल बात करे आपा बही इनके नाने की फ्रैसोने की या मैडीकल की कोई ऐसा कुछ यहां फिर वो कैसे अर्जश करते हैं यहां तो तीन बच्चों के बुखार और तबीत ख बिल्कुल इनको अपनी प्रिष्टिती पर जीने और मढ़ने के लिए परसासन के बारना आगा पड़े हुए है और चार दिन से डिटे हुए है तो डिलिवरी वाली कौन सी मैला है कितने टाइम से हैं यह साथ मिन है आट मिन है आच्छा तो बाकी इनको दिक्कत कोई प्रो कि यह कह रहे हैं यह भू के प्यासर पड़े हुए है आपको अगर खाना पीना नहीं मिलता है इसका करके एक लेडिक बिमार भी होगी उसको हमने घर पर बेज़ दिया है वह ज्यादा बिमार हो गया है कि कितने टाइम से कोई दिक्कत हो रही है आपको चलो और बाकी मतलब यही समस्या है और इसको लेकर आप लगातार चार दिन से दर्णे पर बैठे है अभी बात्चित चल रही है जी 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 बात्चित के ओपर अभी तूट रहे हैं वाकर गरवती महिला है है इनको प्रोटीन की खाने की सारी चीज़ों की जूरत है लेकिन अब पेट भर भी खाना मतलब जिस चीज़ के मोके भी जूरत होनी चीए वह आज यहां बैठे हैं अलावा पेट से भी बुखा रहना जो पड़ रहा है एक बैंकर परिस्तिती से मजबूर बुजर रहे है और जो सरम की बात बढ़ी यह है कि डिसी कारियालेप के गेट के शामने चार दिन से बैठे हुए हैं अभी तक परसासनी कदिकारी ने अपनी जिम्यवारी लेते हैं कोई कदम नहीं उठाया है यह बढ़ी एक दिकत की सी नज़र आ रही है परसासन की तरफ से में चलो आप सभी के साथ श्योग उपरवाला जरूर करेगा क्योंकि परसासन भले ही ना सूनता हो लेकिन उपरवाला जरूर देख रहा है यह छोड़े चोड़े बच्चों की तरफ तो जरूर आपकी मांगों को माना जाएगा और अभी परसासन से उमीद करते हैं कि इन करते हैं कि अवाला जरूर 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 जरूरू जरूर जरूरू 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